डे श्रूडेंट आज आप लोग की 12th क्लास की Agronomy की पहली क्लास है जिसमें हम lesson 1 पढ़ेंगे जिसका नाम है Irrigation Irrigation यानि कि सिचाई, सिचाई क्या है तो फस्नों को कृतिम डंग से पानी देने की क्रिया ही सिचाई है फ़स्तलों के सफल उत्पादन हे तू पौधों की बृद्ध के लिए मृदा में आवशक नमी बनाये रखने के लिए कृतिम ढंग से जल देने की क्रिया को सिचाई कहते हैं कर में इलका है कि फ़स्तलों को जल देने की क्रिया को सिचाई कहते हैं अब है नीट फॉर इ्ًरिगेशन यानि की शिचाई की आऊशकता थे हैं नीट फॉर इर्प इर्टेशन सिचाई की आऊशकता क्यों है ईए देखे लिखा है बिना सिचाई के फसल उत्पादन संभवन नहीं है जिन अस्थानों में 50 cm से लेकर 1.25 cm आउसद वर्षा होती है वहाँ भी सिचाई के लिए उचित प्रबंद करने बढ़ते हैं क्योंकि फसलों का सफल उत्पादन प्राया अनिशित ही रहता है और वर्षा में 25% की कमी होने पर फसलों को काफी च्छती पहुचती है ठीक है जैसे फसलों की सिचाई के प्रबंद की आउसकता का एक करण वर्षा की अनिमिता भी है जैसे क्या होता है किसी किसी वर्ष 15 जून से ही वारिष स्टार्ट हो जाती है और अच्छे से होती है लेकिन कभी कभी यह कंडिशन आ जाती है जैसे 15 जुलाई तक एक वी बूंद वारिष की वर्षा की नहीं किरी होती है तो वहां पर क्या करेंगे क्योंकि वर्षा पर हम वर्षा पर ही डिपन नहीं रह सकते हैं अगर वर्षात नहीं होगी तो क्या हम खेती नहीं करेंगे इसलिए सिचाई की ब्योस्ता उचित करना ही पड़ेगा अगर खेती करना है तो सिचाई के लिए शाधन दखने पड़ नमबर एक है यदि खेत में नमी कम है तो फसल बोने से पहले भूमी की तयारी के सिचाई की आउसकता होती है जैसे अगर नमी कम है तो खेत की जुताई भी नहीं कर पाएंगे सही से और जो है यहाँ हैं अगर अगप नमी होगी तभी बीज का अंकुरण ग्रोस हैसे करेगा निकलेगा रिक mobilize नेक्स्ट कोपाले से बचाने के लिए क्या करते हैं हम सिचाई करते हैं नेक्स है उससर भूमि सुधार के लिए सिचाई करते हैं उसके बाद है वर्सा की अनियमता के कहने का मतलब वर्सा की अनियमता यानि कि जब हमें पानी की आउसकता होगी जब हमारी फ़सलों को सिचाई की आउसकता होगी तब बारिश नहीं होग जैसे यह सब धान आलू और वर्षीम गन्ना यह सब क्या है ज्यादा पानी की आशकता होती इन फसलों में तो हम वर्षा कर नहीं सकते हैं अगर सिचाई की आशकता पड़ेगी तो हमें इसके लिए उचित प्रवंद सिचाई के लिए व्युस्ता करना पड़ेगा ठीक है इस पौधों के ब्रिद के लिए ही पानी की आशकता नहीं है उसकी बिणा नवी के बीच का अंकुरण तक भी असंबव है जब पौधे मलब नमी नहीं होगी तो बीच का अंकुरण कैसे होगा इसलिए पौधे के बढ़ने के लिए ही सिचाई की आशकता नहीं है पौधे के ब प्यिस्क्त रब स्टियस्ट कि नब्वत कर्शा कर देखा घंध। गोंठ करता है केवल घोलता ही नहीं अपित इनların को अंगों तक हुचाता भी है जल जो है भोजन को पहुचाता ही नहीं यानि घोला का और वहक नहीं करता है यह विल्कि उसके विभिन अंगों तक पहुचाता भी है ठीक है Next पौधों के भीतर पहुचने पर पानी नए योगी का बनाने का काम करते हैं पौते में जल या पानी पहुचता है तो एक नए योगि बनाता है ठीक है नेक्ट है पाणी वासपोघ्चन और सासाररिया के लिए भी आउस्चक है पौधे के लिए जल जो है वासपो सजन क्रिया के लेविया उस्षक है Next है भूम में रहने वाले मित्र Android जिवानू पानी के अभाओं में नश्ट हो जाते हैं एक जो भूम में हमारी खेती के लिए जो लाब दायक है वो जी वान है अगर पाणी लहीं मिलेगा ख़ताम हो जाएंगे जिससे और हमारी फस्कों नुक्छान होगा ठीक है पर किलेमकुले टोरखेत में अपना घर बना लेते हैं ये मिले या सिचाई होने पर जल मिलने पर वह नष्ड हो जाते हैं जैसे दीमक थीज़ेंट बहुत खतरनाक है अपनी फसलों के लिए हंकर्याक है इसलिए अगर पानी मिल जाएगा था ढिमक अपने आप नष्ड हो जाएगा ठीक कर नेच्ट है पादे अपना भोजन द्रौग के आते हैं तो हमें पौदों को पानी की आशुकता होगी जिससे वो घोल के रूप में बना पाएं ठीक है अब नेक्ष आता है सिचाई जल के समझित प्रेग के लिए तीन बातें जानना आवस्यक हैं वह कौन कौन सी है वो तीन बातें कौन कौन सी है सिचाई कब की जाए सिचाई कितनी की जाए सिचाई किस प्रकार की जाए अगर हमें पता ही नहीं होगा कि सिचाई कब की जाए और कितनी की जाए किस प्रकार की जाए तब तो फोसल हमारी बरबाद हो जाएगी यानि नश्ट हो जाएगी ठीक ह अब नेक्स्ट है सिचाई कितनी की जाए अगर हमें सिचाई के बारे में पता नहीं होगा और ज्यादा सिचाई कर देंगे तो भी हमारी फ़सल क्या होगी स्टड जाएगी यानि नुक्षान खतम हो जाएगी ठीक है सिचाई की जितनी आउशकता हो यानि कि सिचाई की जितनी आउसकता हो सिचाई उतनी ही करें न कम न जज़ादा टी नाली में जो खर्वतवार जम्मे होते हो खेत में चले जाएंगे जिससे हमाई खेत में खर्वतवार हो जाएंगे और नाली सापस्तुरी रहेगी सही रहेगी तो पानी दोदर वेश नहीं होने पाएगा सीधे खेत में जाएगा और सम्तल होगा तो बराबर महात्र में पानी नहीं होगा कोई सी चाहिए इस वज़े से खेत समतल भी होना चाहिए नाली साफ सुत्री होनी चाहिए ठीक है अब नेक्स्ट है रिसोर्सेज आफ नेचुरल वाटर यानि की भूमी के प्राकृतिक जल्सरोद जो नेचुरल रूसे पानी मिलते हैं भूमी को जैसे पहला तो वर्सा है दूसरा है वाइमंडलीय जल तीसरा है बाढ़ चौथा है भूमी गद जल वर्सा क्या है वर्सा आप लोग को पता हिए परियाद मात्रा में होनी चाहिए ठीक है वाइमंडलीय जल यह क्या है वाइमंडलीय जल जैसे कोहरा ठीक कोहरा पड़ता है सीथ पड़ती है और कोहरा हो गया और ओस हो गई यह सब क्या है वाइमंडलीय जल है जैसे जब यह पड़ता है तो नमी खेट से नमी को जाने नह देता है नमी अधिक दिन तक रहती है ठीक है नेक्स है बाड जैसे बाड से कैसे करेंगे बाड वो है जैसे की बाड खुबा जाई आ गई और पानी को किसी एक जगा या किसी तलाब में फिर रिस कर भूम के नीचे चला जाता है इससे भी क्या होता है बाद पानी वाट लेब छाईक नलकूप ट्यूब्ल दोरा फानी खेत की सी चाहिए करते हैं ठीक है यह हो गया वर्सा आपको पता ही है जो वर्सा के दौरा पानी मिलता है वाइमंडली जैसे मैंने आपको बताया को और कोरा हो गया ऐसके दौरा जो खेत में नमी प्रयाब्द रहती है उम सब्दा तो पानी क्या होता है वह नीचे जमीन में रिष्कर चला जाता है तो बाद में उससे वाटर लेबल बहुत अच्छा हो जाता है जैसे हम खेती से चाही करते है नेक्स हो गया भूमिगत जल जैसे नलकू ट्यूबिल द्वारा पानी निकाल कर खेती से चाही करते है ठीक है अगर बहुत जादा अगर पोधे को जल नहीं भाले नहीं इस खाल वर नमी नहीं होगा तो बीच का अंक्रण सही से डंग से ौका फिर हमाई अपसट सैसे जमाओ नहीं होगी और फसल ज़िट जमेंगी नहीं तो फसल व होगा उत्पादन नहीं नुक्षान होगा और हमारी परिश्राम धन ब्याज सब नुक्षान बहुत ब्यारत चला जाएगा ठीक है यह सारे पॉइंट हो गए जो मैंने आपको बताए आज की दिन पहली क्लास हों सिर्फ इतना ही इसके आगे मिलेंगे नेक्ष डे ठीक है इसक जो मैंने आपको पॉप्षान पॉप्षान नहीं टूंगे यह से लगने इसके घर पॉप्षान भी क्वफ्षान पान हो गएवर शीजितव और जाना ही थाफ उनुपषान वेक्षान और शांपको ब्यारत